हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं GK nice YouTube channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतिहास का छोटा सा टॉपिक कवर करेंगे जिसका नाम है भक्ति आंदोलन। टोटल साठ क्वेश्चन होंगे। खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती परीक्षा में यदि कोई क्वेश्चन बनता है तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपने दिल्ली सल्तनत को कवर नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्ले लिस्ट का लिंक मिल जाएगा। चार भाग में डिवाइड है, दिल्ली सल्तनत टोटल क्वेश्चन है, तो वहाँ से जाकर आप उनको भी कवर कर सकते हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है भक्ति आंदोलन। चलिए शुरू करते हैं। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर लें। तो क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन के प्रारंभिक प्रतिपादक थे। देखिए, भक्ति आंदोलन जो शुरू किया था वह रामानुज आचार्य ने किया था। ऑप्शन ए सही आंसर होगा, रामानुज आचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत थे। देखिए, पंजाब में जो भक्ति आंदोलन शुरू किया था वो नानक ने किया था। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, नानक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से लाकर उत्तर भारत तक प्रचारित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो फ्रेंड्स, ये श्रेय दिया जाता है रामानंद को। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, रामानंद। यानी दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर जो लेकर आए थे भक्ति आंदोलन को, वह रामानंद लेकर आए थे। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय निम्नलिखित में से किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? तो फ्रेंड्स, ये जो फैला था संत ज्ञानेश्वर के द्वारा फैलाया गया था। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, संत ज्ञानेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, कबीर के गुरु कौन थे? देखिए, कबीर के जो गुरु थे वह रामानंद थे। कौन थे? रामानंद। ऑप्शन बी सही आंसर होगा, जो भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर प्रचार करते हुए लाए थे। तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, कबीर के गुरु कौन थे? रामानंद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो फ्रेंड्स, संत कबीर का जन्म हुआ था मगहर वाराणसी में। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, मगहर वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कूट आंसर यहाँ पर बताना है, निम्नलिखित में से कौन से वाक्य दक्षिण भारत के भक्ति आंदोलन के संदर्भ में सत्य है? इसका नेतृत्व कई लोकप्रिय संतों द्वारा किया गया था। इसके समर्थक संस्कृत में बोलते और लिखते थे। इसने जाति व्यवस्था का विरोध किया था और इसके प्रचार प्रसार में महिलाएं सक्रिय रूप से भाग नहीं लेती थी। तो इसमें कूट आंसर बताना है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, इसका जो कूट आंसर यहाँ पर बनेगा, देखिए इसका जो नेतृत्व कई लोकप्रिय संतों ने किया था ये बिल्कुल सही है, ठीक है ना। और इसके इसने जाति व्यवस्था का विरोध किया था, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन दूसरा और चौथा जो ऑप्शन है ये गलत है। तो यहाँ पर जो कूट आंसर बनेगा ऑप्शन बी बनेगा, एक व तीन, ठीक है। तो एक और तीन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से जुड़े थे? तो फ्रेंड्स, ये जो जुड़े थे ये गौड़ीय संप्रदाय से जुड़े थे। किससे? गौड़ीय संप्रदाय से। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, गौड़ीय संप्रदाय। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी। पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की थी? देखिए, पुष्टि मार्ग के दर्शन की जो स्थापना की थी वह वल्लभाचार्य ने की थी। तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा, वल्लभाचार्य।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संत ने ईश्वर को अपने पास अनुभव करने के लिए नृत्य एवं गीतों यानी कीर्तन को माध्यम बनाया था? तो फ्रेंड्स कीर्तन को जो माध्यम बनाया था ये चैतन्य महाप्रभु ने बनाया था। ऑप्शन डी सही आंसर होगा, Chaitanya Mahaprabhu. Next question, next question है, अद्वैतवाद के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो फ्रेंड्स इसके जो प्रतिपादक थे वो शंकराचार्य थे। ऑप्शन बी सही आंसर होगा, शंकराचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न संतों का कालक्रम अनुसार व्यवस्था पर कूट में आंसर दे। देखिए यहाँ पर कूट में आंसर देना है इनके कालक्रम अनुसार, ठीक है। तो इनका काल जो है, देखिए इनमें जो सबसे पहले जो कवि जो संत थे वो कबीर थे, उनके बाद आए नानक, और इनके बाद आए चैतन्य, और इनके बाद आए तुलसीदास, ठीक है। यानी कि ये सीरीज हमारी बनती है। तो सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, एक दो तीन चार, तो ऑप्शन ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीत गोविंद के रचयिता है, तो गीत गोविंद के रचयिता है जयदेव। पहले भी क्वेश्चन हमने पढ़ा है, ठीक है। तो गीत गोविंद के रचयिता कौन है? जयदेव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन के दौरान असम में किसने इस आंदोलन का प्रतिपादन किया? यानी कि भक्ति आंदोलन का असम में किसने प्रतिपादन किया था? तो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शंकरा शंकरदेव, ठीक है ना। कौन है? शंकरदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक का धर्म उपदेश है। तो फ्रेंड्स इनका जो धर्म उपदेश है वो मानव बंधुताओं के लिए है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, मानव बंधुताओं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड यहाँ पर दिया गया है, शंकराचार्य द्वारा स्थापित मठ और स्थल, यानी कि जो इन्होंने मठ स्थापित किए थे वह कहाँ कहाँ पर किए थे। तो फ्रेंड्स देखिए श्रृंगेरी जो पीठ था वो मैसूर कर्नाटक में था, और गोवर्धन पीठ ये पूरी उड़ीसा में है, और ज्योतिष पीठ ये बद्रीनाथ उत्तर प्रदेश में है, ठीक है ना। और शारदा पीठ ये द्वारका गुजरात में है। यानी कि सीरीज बनती है एक दो तीन चार, ये सीरीज बनती है, और ऑप्शन ए यही सीरीज है, तो सही आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर भी सूची और सूची दी गई है और इसमें कोट आंसर बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए वल्लभाचार्य, इनका जो कार्य क्षेत्र था उत्तर प्रदेश और राजस्थान में था, यानी कि इन्होंने जो भक्ति आंदोलन को फैलाया उत्तर प्रदेश और राजस्थान में फैलाया। चैतन्य महाप्रभु इन्होंने बंगाल में फैलाया, ठीक है। मीराबाई ने राजस्थान में, सभी जानते हैं, नामदेव ने महाराष्ट्र में, यानी कि सीरीज बनती है एक दो तीन चार। तो फ्रेंड्स ये मत सोचना कि आपको इसी तरीके की सीरीज वहाँ पर मिलेगी, तो ये सीरीज वहाँ पर ऐसी मिल नहीं मिलनी है एक दो तीन चार में, ठीक है ना, बदल कर मिलती है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये ओनली आपको याद कराने के लिए यहाँ पर क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भाषा को लोकप्रिय बनाने में कवि चंडीदास का योगदान है? देखिए कवि चंडीदास का जो योगदान था वह बंगाली में था। ऑप्शन ए सही आंसर होगा बंगाली। तो इस बंगाली भाषा में योगदान रहा है इनका। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दी गई है। संत कवि हैं और उनकी रचनाएं जो इन्होंने रचनाएं लिखी हैं उनकी भाषा दी गई है। मीराबाई, त्यागराज, चंडीदास, पुरंदरदास। देखिए चंडीदास को तो आप सभी जानते हैं, चंडीदास का भी पीछे क्वेश्चन हमने कवर किया, बंगला भाषा से संबंध है इनका, ठीक है ना। सी का जो हो जाएगा फर्स्ट हो जाएगा। ओके, देखिए मीराबाई, मीराबाई को आप सभी जानते हैं, हिंदी हिंदी के कवि थी, ठीक है। और त्यागराज ये तेलुगु से संबंधित है और पुरंदरदास आपके बच्चे कन्नड़ से संबंधित है। देखिए सीरीज क्या बनती है यहाँ पर, सीरीज बनती है दो तीन एक चार, ये सीरीज बनती है और ये सीरीज आपकी ऑप्शन ए में है, तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले प्रथम आचार्य थे। तो फ्रेंड्स ये जो प्रथम आचार्य थे रामानुज आचार्य थे। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, रामानुज आचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महापुरुषीय धर्म एक शरण संप्रदाय के संस्थापक थे, तो इसके संस्थापक थे शंकरदेव। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, शंकरदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महापुरुषीय धर्म एक शंकर संप्रदाय के संस्थापक, क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, शंकरदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकराचार्य का जन्म सात सौ अठासी ईस्वी में केरल के किस गांव में हुआ था? तो फ्रेंड्स इनका जो जन्म हुआ था वो कलाडी या कालादी में हुआ था। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, कलाडी या कलादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी भक्त संतों के माध्यम एक समान विशेषता थी कि उन्होंने, तो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर होगा अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। बीपीएससी 2005 में क्वेश्चन आया था, कोई खास नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया गया है। तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं, तो इनका जो जो भक्ति आंदोलन था इसका जो प्रारंभ किया गया था आलवार नयनार संतों द्वारा किया गया था, ठीक है ना, आलवार नयनार संतों द्वारा, और महाराष्ट्र से इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है, तो फ्रेंड्स इनको कहा जाता था वैष्णव। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, वैष्णव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने उनका जन्म हुआ था, तो फ्रेंड्स इनका जन्म हुआ था केरल में। अभी क्वेश्चन अभी पीछे क्वेश्चन कवर किया कलादी या कलाडी में, ठीक है। तो शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ? केरल के कलादी या कलाडी में। ऑप्शन डी सही आंसर होगा, सात सौ अठासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजक के रचयिता कौन है? सभी जानते हैं कबीरदास जी थे बीजक के रचयिता। ऑप्शन बी सही आंसर होगा, कबीरदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति रस कवित्री मीराबाई थी। तो फ्रेंड्स जो कवित्री मीराबाई थी ये हिंदी में अपनी कविता लिखती थी। तो यहाँ पर हमने ऑप्शन देखना है, एक कुलीन नारी जिसने कभी विवाह नहीं किया, नहीं ऐसा नहीं है, इन्होंने विवाह किया था।
गुजराती से संबंधित है, बिल्कुल गलत है। राजपूत तो थी लेकिन गुजराती शाही परिवार से संबंधित नहीं थी क्योंकि राजस्थान से संबंधित थी। मध्य प्रदेश के पुजारी की पुत्री थी, ये भी गलत है, लेकिन राजपूत शासक की पत्नी थी, ये राइट आंसर इसमें। देखिए ऑप्शन डी सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का, आप सभी देख सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है इस सीरीज का तीस को तीसवा क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भक्त कवित्री मीराबाई के पति का नाम था। तो फ्रेंड्स इनके पति का नाम था राजकुमार भोजराज, जो एक राजपूत शासक थे, ठीक है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने तीस क्वेश्चन कवर किए भक्ति आंदोलन के, और नेक्स्ट तीस क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे। उसके बाद जो है टॉपिक होगा सूफी आंदोलन। ओके, तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर बनता है, चैनल को सब्सक्राइब बनता है। Thanks for watching.